अजो आपके सामने गर्फरेंड और बॉइफ्रेंड का एक ऐसा मामना लिखे हैं जिसके बारे में जानके आप लोग काफे जारा हैरान हो जाएंगे गर्फरेंड को इंप्रेस करने के लिए बॉइफरेंड ने कुछ ऐसा काम कर दिया कि वो उसको जेल की सिलाखों के अभी हवा खाने पड़ रही है चली पूरी अपडेट के लिए मेरे साथ लास तक टूरे रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए ये जो पूरा मामला है प्यार सा मंद को लगी है आप लोगों को पता है कि आजकल की लड़का लड़की जो है वो एक्चली में एक दूसरे को इंप्रेस करने के लिए काफे सारी चीज़े करते रहते हैं इस दुरान ही एक लड़की को रात को चॉकलेट खाने का मन कर गया जिसके कारण उसको अपने बॉइफ्रेंड को बताया तो बॉइफ्रेंड ने देखा कि रात का अफिज़ादा हो गई है और रोड पे कोई भी दुकान खुली नहीं है तो अपनी गर्फ्रेंड को आखिर चॉकलेट तो लानी पड़ेगी इसलिए वह सीधा गई बाहर और बाहर जाने के बाद सब शॉप्स बन थी पर एक शॉप के बाहर फ्रिज बाहर पड़ा था जिसकी कारण उसने सोच रहे है कि इस फ्रिज को तोड़ेंगे और तोडने के बाद बहां से चॉकलेट निकाल और उन्होंने फ्रिज को तोड़ा और चॉकलेट बाहर निकाल ली कम से कम सास्सो चॉकलेट निकाल ली और उसके बाद सुबा जब मालिक आया दुकान का मालिक आया तब उसमें अपना फ्रिज को तूटे हुए देखके जल से जल पुलिस टेशन में रिपोर्ट करवाई और पुलिस चेशन में भी जो पुलिस वाले थे वो जल से जल आक्शन में आये सेसी टेवी कैमरा खंगाला और उसकी बात पता चला कि अविनाश नाम का एक लड़का है और उसी के साथ एक और भी लड़का वहाँ पर मजूद था जब ये सब चीजे खंगाली गई तब आविनाश को गिरफतार किया गया और आविनाश ने ये पूरी गुत्ती खोली कि उसने आखिरकार चोरी क्यों की है बताया ज़रा है कि 700 चोकलेट जो थी वो करीबन 20,000 रुपे की थी अभी एक्चली में चोरी के इलजाम पे उसको गि लेती हुँ इजाजद बबाई टेक के नमशकार